हलो हैं वेल्कम बेक टो माई यूट्यूब चैनल मर्जा भाई व्लॉग्स आज है बखरीत और बखरीत के अवसर पर हम वापस से पटना आ चुके हैं तो अभी जा रहे हैं हम नमास पढ़ने के लिए नमास का वक्त हो रहा है तो नमास पढ़कर के आते हैं फिर आज दिन बढ़ के पूरी कहान ही आप लोग के साथ शेयर की जाएगी तो वीडियो को पूरा देखें और सब्सक्राइब करना ना भूलें सब्सक्राइब का बटन तो यह अपनी मस्जिद जहां हम आ चुके हैं नमास पढ़ने के लिए अब त्वेजर में यहां नमास स्टार्ट होगी बाड़िश की वज़ा से लोग कम आए हैं लेकिन उमीद है कि जब वक्त होगी नमास की तो भीड़ हो जाएगी कि अले जबी पारी कि अब तो अभी बाज रहे हैं सुभा के ग्यारा और साहरे नौबज में मास थी साहरे तस बजी खतम होई अभी तुरह साया रेस्ट करकर के फिर वीडियो स्टार्ट हिया है तो अभी जाना है कुछ रेलेटिप्स के घर और आज तिन भर बस खाना है जैसा होगा दिन भर का प्लान वैसा बताया जाएगा तो अभी निकलता है कि युद्धी काफी लेट होने वाला है तो जाना जलूरी होगा भी जाना है जाना है पहुंशे और काफी लंबा यहां पे ट्रैफिक लगा हुआ है इसमें नी हारे पुरा लाल लाल खुल हुआ है और सारे बारा का अपना शो है, आज मूवी देखने जाना है, और यहां पर अभी पॉने बारा हो चुका है, पेर्णे मॉल पहुंचना है, पैंतिस मिनिट उसमें शो कर रहे हैं, देखते हैं कितना टाइम लगता है, टिकेट लिया नहीं गया है, वहीं से जाके टिकेट लें, यह बहुत सारी स्वीट खाली है, मौसम भी काफी अच्छा हो गया है, सुभा में भाड़िश हुई थी, अभी रुकी हुई है, लेकिन कुरा बदली चाया हुआ है, यह आ गया ह अगुकुल हम सोसाइटी पटना में और राइट तब यह लोग निकल रहे हैं मौवी देख चुके हैं, ट्रांसफोर्मो बहुत जवरदर्स मौवी थी और अभी जा रहें कुछ खाने के लिए और यह पॉलेटेकनिक कॉलेज है, यहां हम लोग कोरोना की वैक्सिन लगवाए थे हाँ फर्स्ट वाला की वैक्सिन लगवाए थे काफी जादा बुकिंग चल रही थी, बहुत बुकिंग चल रही थी तो यहीं हम लोग को मिला था स्लोट और मेरी थी थुरी-थुरी सी खराब लग लग ले थी, सर्दी जुकाम हो गया है तो हम सोचें के कॉफी पी लेता है, कोर्रिंग में प्येंगे तो कॉफी का जो प्राइस था वैसे तो कॉफी पी लिये थे आ पसी कॉफी आ पायों बाती यह नो विचारे इसे रह पाए उनकी भूब यह थे शचया रह पाए थे देखने में अच्छा लगए में आपकेवक पतना हाठ है मैं स्टाइट नहीं हवा है। अब देखते हैं कौन से रिस्टोरेंट में जाते हैं। अभी देखते हैं कि यहां से रोट का और का अच्छा और क्वप्सूरत भी होता है। तो अभी हम लोग आए हैं मरीन ड्राइब पर क्योंकि जो हम लोग इसकाइडेक में गये थे वहां खाना का अच्छा खाना नहीं था तरह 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 स्टार्टर टेस्ट करके बाहर आ गये और मैंग डॉर्ड लिये हैं और मडीन राय पड़ा हैं बर्गर खाने के लिए मौसम काफी शांदार हो रहा है और हलकी हलकी सी बारिश टार्ट कुई है लेकिन अच्छा लग रहा है बारिश में जल जल दिखा लेते हैं यह अल्वेड़ी ठड़ना हो चुका है और यह अपने पीछे जितना फुक्सूरत दियों तो देखते ही देखते बारिश तेज हो गई और थोड़े बहुत भीग चुके हैं लेकिन चलेगा और अब यहां से निकल रहे हैं काफी अच्छा पांच दस मिनट का जो लमहा था यहां काफी अच्छा गुजरा अब अगली बार पता नहीं कब ऐसा समा बन है यहां पर अब फ्रेजश तरएंस खंडा होने के बार बेद्शा लगाता है वाँ अब खुब्सूरती है न भी आरिका पटना की आप आज निखर के आए कि अब निखर के आ रही है किया खुबसूरत लग रहा है और यहां पर सब लोग भीगने से बचने के लिए ब्रिच के नीचे लेकिन क्या खुबसूरत मौसम हो गया है साफ साफ दुला दुला बहुत अच्रा मौसम कई दिनों से बचना को तलाश थी इस तरह के मौसम की जिस जगह पर के मौसम की तबदीली आए यहां ला जवाब वर्थ यहां काना और बारिश में भीगने की जो खुशी होती है वो अलग ही होती है जो मज़ा होता है जो फील आता है बारिश में भीगने पर और जब इतनी अच्छी लोकेशन हो और बार जाएं यहां जो खुशी होती है झाल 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 झाल